Welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ। और आज वाला जो केक है ना फ्रेंड्स, मतलब बहुत ही ज़्यादा मुझे अर्जेंट मिला था। मतलब केक मिला है मुझे, मतलब 1घंटे में केक चाहिए ऐसा वाला ये केक था। तो बहुत जल्दी था, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा टाइम लिया बिकॉज़ केक को ठंडा होने में टाइम लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि जब तक अच्छे से ठंडा नहीं होगा तो उसकी आप आइसिंग नहीं कर पाओगे। एंड दूसरी चीज़ ये है कि बहुत रिक्वेस्ट आने के बाद जो है इस केक को मैंने एक्सेप्ट किया, और एक्सेप्ट इसलिए किया क्योंकि केक की जो क्वांटिटी थी छोटी थी, यानी कि bento केक था। साथ में केक पे कुछ भी ऐसा डिज़ाइन नहीं था कि मुझे कोई मेहनत करनी पड़े उतनी, इसलिए मैंने सोचा कि अगर मैं एक्सेप्ट कर लेती हूँ, बहुत रिक्वेस्ट कर रहे हैं जो भी मेरे क्लाइंट है, क्योंकि उन्होंने आगे भी मुझसे केक लिए हैं, तो लेकिन शॉर्ट टाइम था बहुत ज़्यादा, तो मुझे लगता है कि इतना शॉर्ट टाइम पे अगर मैं order लूँगी तो अगर Customer को सही ना कर पाऊँ तो ये भी कोई अच्छी बात नहीं होती है। लेकिन उनकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट थी और केक एकदम ही सिंपल था, उसकी वजह से ही मैंने इस केक के order को एक्सेप्ट किया। अगर केक का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा होता या केक और ज़्यादा बड़ा होता तो मैं एक्सेप्ट नहीं करती। तो मैंने सोचा आप सबके साथ भी शेयर करूँ ये एक्सपीरियंस अपना। तो यहाँ पर जो है केक की जैसे हम लेयरिंग करते हैं वैसे ही करेंगे कटिंग करने के बाद। साथ में जो भी मेजरमेंट है केक से रिलेटेड एंड cake tin से रिलेटेड सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। तो केक को फटाफट मैंने बेक किया। बेक करने के बाद उसे अच्छे से मैंने डीमोल्ड कर लिया था, और इस बार डीमोल्ड करने के बाद ही मैंने केक को ठंडा किया। जो कूलिंग रैक होती है उसके ऊपर रख के अच्छे से किचन टॉवल के साथ कवर करके, ताकि केक हमारा अच्छे से ठंडा हो जाए। और जब अच्छे से ठंडा हो गया उसके बाद ही इसकी आइसिंग करना मैंने स्टार्ट की थी। उससे पहले मैंने क्रीम को अच्छे से बीट करके रख लिया था फ्रिज में। और जो केक है, जैसे कि आप सबकी कमेंट आ रहे थे कि मैम जो केक है आप बनाते हो इतना साॅफ्ट कैसे होता है, आप शुगर सिरप नहीं लगाते। तो केक की जो भी परफेक्ट मेजरमेंट होती है baking से रिलेट रिलेटेड, यानी कि बेक करना, और उसके बाद जो है केक की जो भी बैटर आप बनाते हो उसकी कंसिस्टेंसी को परफेक्ट रखोगे तो आपका केक एकदम बेस्ट बनेगा। एंड क्रीम जो है उसे भी एकदम परफेक्ट तरीके से आप बीट कीजिए। थोड़ी सी क्रीम को 10% लूज़ रहने दीजिए, यानी कि 90% क्रीम को एकदम अच्छे से बीट कीजिए। बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है। मैं क्रीम को किस तरीके से मैंने बीट की है पूरी रेसिपी मेरे चैनल पे दी हुई है। दो बार मैंने क्रीम की सेम जो रेसिपी है वो अपलोड की है अलग-अलग तरीके से, हाँ वहाँ से जाके वो भी चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे वन बाई वन हमने लेयरिंग लगा दी। फ्रेश यहाँ पे पाइनएप्पल हमने यूज़ नहीं करे हैं, जैसे Customer ने कहा क्रश ही हमने यूज़ किया। अगर फ्रेश वो बोलते भी तो अवेलेबल नहीं होते, लेकिन उन्होंने मुझे क्रश ही कहा था तो मैंने क्रश ही यहाँ पे यूज़ किया है। तो अगर आपको भी ऐसे कोई भी रिक्वेस्ट आती है इतने मतलब शॉर्ट अर्जेंट अगर आपको order आता है तो आप थोड़ा सा प्राइस 150 भी एक्स्ट्रा ले सकते हो। एंड डिज़ाइन जो है आप अपने हिसाब से सजेस्ट कर सकते हो, क्योंकि टाइम की जो शॉर्टेज है वो कम होती है उसके हिसाब से। तो यहाँ पे जो भी टाइमिंग था, सारी चीज़ें थी, जो डिज़ाइन था उसके हिसाब से मैंने लिया। और bento केक का जो भी प्राइस है मैं आपको बताऊंगी कितना लिया। साथ में जिसका बर्थडे था उसका नाम था कान्हा।
यानी कि कृष्ण जी के नाम से ही उसका नाम था कान्हा। तो उन्हें मिडनाइट बर्थडे जो था वो सेलिब्रेट करना था केक। तो उन्होंने छोटा सा एक केक मुझे कहा था कि हमें छोटा सा ही एक केक चाहिए, तो उसके हिसाब से ही मैं उन्हें बना के दे रही थी। तो यहाँ पे सारी चीज़ें उसके हिसाब से करूँगी। वाइट कलर के जो वाइट क्रीम है हमारी, सॉरी, उसके साथ मैं इस केक को अच्छे से कवर करूँगी साइड की एजेस पे। और यहाँ पे स्क्रैपर के साथ साइड की जो भी एजेस है उसे भी हम अच्छे से क्लीन करेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पे देखें, जैसी थीम थी, मैंने कहा कि जो बेबी था उसका नाम था कान्हा, यानी कि कृष्ण जी के नाम से था। और यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर जो है वो यूज़ किया ताकि थोड़ा सा रिलेट हो जाए, यानी कि डिज़ाइन कुछ नहीं था, लेकिन फिर भी जो था मुझे वैसा थीम देनी थी क्योंकि Customer ने काफ़ी सिंपल सा केक कहा था और 1घंटे में मुझे ये केक बना के देना था, लेकिन फिर भी मैंने उनसे 1.5 घंटा टाइम लिया, ठीक है। तो उसके हिसाब से मैंने सारी चीज़ें की। आपको आधा घंटा 15-20 मिनट आप एक्स्ट्रा मांगिए उनसे, ताकि जो बाकी चीज़ें ना उस पर थोड़ा सा आपका मैनेज हो जाए। यहाँ पे ग्रीन कलर की हमने यहाँ पे अच्छे से कलर लगा दिया केक पे, और स्क्रैपर की हेल्प से पूरे जो एजेस है उसे हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। आप लिक्विड कलर, जेल कलर कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे अच्छे से हम स्क्रैपर के साथ इसकी एजेस को जो है ना क्लीन कर लेंगे, और क्लीन करने के बाद जो बाकी डेकोरेशन है उसे भी हम करेंगे। तो यहाँ पे जो भी एक्स्ट्रा क्रीम थी वो सारी हमने निकाल दी। बाकी मैं फ्रेंड्स बहुत कोशिश कर रही हूँ और आगे कोशिश करूँगी कि आप सबके लिए नए नए डिज़ाइंस भी लेके आऊँ, बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी लेके आऊँ, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से बहुत सारी चीज़ें जो है ना पेंडिंग होते जा रही है। पता नहीं क्यों ऐसा मेरे साथ बैक टू बैक होते जा रहा है, मेरी health issues and family problems की वजह से, जैसे बुआ जी की डेथ हो गई उनकी वजह से भी बहुत सारी चीज़ें जो है ना मतलब डिले होते जा रही है। बट आई होप कि अपकमिंग जो भी मंथ्स है, जो भी ईयर आने वाला है ना, सब में आपके लिए एक से एक अच्छी वीडियोस लेके आऊँ, जितने भी इन्फॉर्मेटिव हो अच्छे डिज़ाइन लेके आऊँ, आप सबके साथ सारी चीज़ें शेयर करूँ ताकि आप सबको हेल्प हो जाए। तो यहाँ पे ऊपर की टॉप सरफेस भी क्लीन कर ली, स्विल्स के डिज़ाइन भी हमने लगा दिया, और एक बटर पेपर मैंने कट कर लिया था। और पैलेट नाइफ़ के साथ जैसे मैं हमेशा केक को मूव कर लेती हूँ, ये जो बटर पेपर है हमारा इस पर इस तरीके से रखेंगे, इसके कॉर्नर्स को थोड़ा बड़ा रखेंगे, और यहाँ पे ये जो bento बॉक्स है ना इस पर हम इसे शिफ्ट कर देंगे। तो bento बॉक्स के बहुत सारे साइजेस आते हैं फ्रेंड्स, तो सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि मैंने कौन सा यूज़ किया है। तो यहाँ पे से हम अच्छे से शिफ्ट कर देंगे। और मुझे इस केक को बना के सिर्फ मैंने 5 से 10 मिनट ही फ्रिज में रखा था। मैंने अपने क्लाइंट को कॉल कर दिया कि आप अपना केक आके ले जाइए, तो फिर उन्होंने ले गए थे केक। बाकी इस केक को जो है हम इस तरीके से, ये देखिए ये मोर का पंख मैंने लगाया है। तो ये मेरे Customer की डिमांड थी कि हमें एक आप एक मोर का पंख लगा दीजिए और साथ में हैप्पी बर्थडे जो कान्हा है वो लिख दीजिए, क्योंकि मेरे बेटे का नाम कान्हा है। तो ये इसकी ओवरऑल लुक थी। आई होप कि आज वाला केक डिज़ाइन आप सबको पसंद आया। बहुत जल्दी जल्दी मैंने बनाया। साथ में ये एक बड़ा केक था जो इसकी भी वीडियो है ये वाली। तो इस तरीके से पूरा केक जो था मैंने बना के इसे रेडी कर दिया। और इस केक का जो प्राइस था मैंने फ्रेंड्स 230 रुपीज़ लिया था, ज़्यादा नहीं लिया, सिर्फ 230 लिया। मुझे लगा इतना बहुत है तो मैंने इतना ही लिया। बाकी ऐसे ही प्यार करते रहिएगा। Thanks for watching.